Finally guys welcome to the new vlog and आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं K T M R C one twenty five के बारे में। एंड गाइस बहुत ही अच्छी बाइक है ये। बाकी इसके टेन थाउज़ेंड किलोमीटर कंप्लीट हो चुके हैं। सो गाइस देखते हैं क्या क्या इसके नेगेटिव पॉइंट है क्या क्या इसके पॉजिटिव पॉइंट है एंड टेन थाउज़ेंड किलोमीटर में हमें इसमें क्या क्या कमियाँ फील हुई। एंड चलो बाइक पे चलते हैं। गाइस ये रही KTM की R C one two five आप लोग देख सकते हैं one twenty five one two five बहुत से लोग बहुत सारे नामों की तरह इसको बुलाते हैं। बाकी बहुत आ, बाकी सबसे पहले मैं इस बाइक के बारे में बात कर लूँ। सो गाइस इस बाइक का जो रोड प्रेजेंस है ना काफ़ी ही ज़्यादा इंक्रीज़ है। गाइस आप लोग देख सकते हैं इसकी क्या यार इसके दीवाने हो जाते हैं भाई लोग। और आप लोगों को नेगेटिव पॉइंट बताते हैं। सो गाइस सबसे पहले इसकी इंडिकेटर जो है वो काफ़ी लो क्वालिटी के आते हैं। बाकी देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं बट थोड़ी सी लो क्वालिटी के आते हैं जिससे कि इन के के जो इंडिकेटर हैं वो टूट गए आप लोग देख सकते हैं। बाकी बहुत ही अच्छे मतलब बन के आते हैं एक इंडिकेटर बट थोड़ी सी जो उन, इनकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी लो आती है इसीलिए टूट जाते हैं। बाकी जो हमें सबसे ज़्यादा इसमें कमी फील हुई वो एक चीज़ है वो है इसका बीच का स्टैंड। गाइस बीच के स्टैंड से इतनी ज़्यादा दिक्कत हुई। गाइस इसका लूप अपन नहीं कर सकते चेन का। बाकी चेन क्लीन साफ़ करनी हो या पीछे का टायर वगैरह आपको साफ़ करना है तो आप नहीं कर सकते क्योंकि इसमें बीच का स्टैंड नहीं आता है। आपको अलग से मार्केट से एक स्टैंड लेना पड़ेगा, दस से बारह हज़ार के बीच में आता है वो। एंड यार दूसरी नेगेटिव पॉइंट की हम बात कर लें सो गाइस केटीएम के सारे ओनर को ये दिक्कत आती होगी। बाकी इसमें आता है under belly exhaust so guys ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इस बाइक में। अगर बाहर से ये थ्री नाइन्टी या टू हंड्रेड की तरह यहाँ पे अगर इसका साइलेंसर देते गाइस तो गाइस इसमें एग्जॉस्ट लगने में आसानी होती गाइस। अब इतने पैसे खर्च कर रहे हैं और एग्जॉस्ट का मज़ा ना लें तो किस चीज़ का मज़ा गाइस? बिकॉज़ बाइक में ऑफकोर्स जो बाइक होती है उनमें सिर्फ एग्जॉस्ट का ही मज़ा होता है गाइस एक्चुअल में। बाकी टायर प्रोफाइल की हम बात कर लें तो गाइस पीछे के, आगे के सेक्शन है अपना 110 सेक्शन का, बाकी पीछे का जो टायर है वो 150 सेक्शन का आता है। सो गाइस 125 सीसी में इतनी बड़ी टायर प्रोफाइल मुझे नहीं लगता कोई भी कंपनी देती होगी। बाकी 125 में फायरिंग देना भी बहुत बड़ी बात हो जाती है। बाकी KTM यार अलग ही नेक्स्ट लेवल का काम करता है। बाकी बाय ब्रेक के आप लोगों को कैलिपर मिल जाते हैं, दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए बाय ब्रेक के आप लोगों को कैलिपर मिल जाते हैं और 180 mm का डिस्क ब्रेक, डिस्क ब्रेक भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है गाइस। बाकी 125 की सीसी के हिसाब से इसमें आता है liquid cooled engine guys. And liquid cooled होने के साथ साथ इस बाइक में आते हैं अपने सिक्स गियर बॉक्स जो कि बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं गाइस वन ट्वेंटी फाइव के हिसाब से। बाकी जो इसकी पावर है वो कहाँ पे जाती है आपको पता है, जो इसकी पावर है वो लो, शुरुआत में लो आएगी, फिर धीरे धीरे जब गियर का टॉप एंड आने लगेगा तब ये पावर पुश करेगी, जिससे कि आपको इतनी ज़्यादा पावर मिलेगी कि आप उस पावर को संभाल नहीं पाओगे गाइस। ये मेरे साथ कई बार हुआ है गाइस, क्योंकि जैसे मैं खींच रहा हूँ बाइक को एंड खींचते खींचते में एकदम इसकी पावर ओवर हो जाती है गाइस। उस पावर से क्या है कि क्रैश होने के चांस बहुत ही ज़्यादा हो जाते हैं guys. And bike all over काफ़ी ज़्यादा सही है, बस जो KTM का जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी सही है, बट जो इसका इनिशियल है गाइस वो काफ़ी लो है गाइस 125 सीसी के हिसाब से। एंड इसका इनिशियल और ज़्यादा हैवी होता गाइस तो ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता। बाकी व्हीली वगैरह मारने में इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम करनी पड़ती है क्योंकि ये आगे से बहुत जल्दी उठती नहीं है गाइस। एंड स्टॉपी की हम बात कर लें तो गाइस स्टॉपी आप काफ़ी अच्छी लगा सकते हैं बाइक से। एंड पीछे से पीछे की सीट की हम बात कर लें तो गाइस ये आती है सीट, इन इस पर सीट कवर भी लगा आप लोग देख सकते हैं। एंड ये सीट सो गाइस पिलियन के लिए इतनी अच्छी सीट नहीं दी गई है, बाकी राइडर के लिए काफ़ी अच्छी सीट दी गई है। एंड कुछ यही था बाइक। बाकी ये बाइक है सेल एंड जिस किसी भाई को भी ये बाइक लेना हो वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है। बाकी आप लोगों को आ, मैं नंबर दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में गाइस, और फालतू परेशान मत करना, जिस किसी को भी कांटेक्ट करना हो वो कर सकता है। बाकी प्राइस डिमांड रख रहे हैं बाइक की one lakh twenty thousand and जो बाइक का आ, मॉडल है वो है 2019 का मॉडल। सो गाइस आप लोग देख सकते हैं बाइक काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, टायरों की जो कंडीशन है वो भी काफ़ी सही है। बाकी जिस भाई को भी लेना हो वो कांटेक्ट कर सकता है मुझसे, मैं उसको दिलवा दूंगा 120 में। एंड चलो मैं सोच रहा था कि वीडियो कर दें यहीं पर। एंड बाकी अगर आप लोगों को वीडियो में थोड़ा सा भी मज़ा आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें इस वीडियो को। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। एंड जिस जिसने Instagram पे फॉलो नहीं कर रखा है वो फॉलो ज़रूर करें। बाकी हम वहाँ पे भी रील्स एंड पोस्ट डालते रहते हैं। बाय द वे मैं सोच रहा हूँ इसको बाइक को परचेस करने की। सो गाइस आप लोगों की क्या राय कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस बाइक के लिए कमेंट आएंगे सो गाइस हम इस बाइक को परचेस कर लेंगे। बाकी कमेंट नहीं आएंगे सो गाइस सेल तो है ही। चलो बाय।